न्यूरोसाइकोलॉजिकल टेस्ट बैटरीज में कुछ टेस्ट बैटरीज जो काफ़ी वाइडली यूज्ड हैं, उनमें एक है Luria Nebraska neuropsychological test battery, जिसको शॉर्ट में LNNB भी कहते हैं। आज हम इसके बारे में डिटेल में जानेंगे। Luria Nebraska neuropsychological battery Russian neuropsychologist A R Luria के काम पर बेस्ड है। इस बैटरी में 269 आइटम्स होते हैं। ये आइटम्स ब्रेन के अलग अलग फंक्शंस का असेसमेंट करते हैं। Vision, audition, motor activity, memory, कई सारे डिफरेंट एरियाज का असेसमेंट करते हैं। न्यूरोसाइकोलॉजिकल बैटरीज में खास बात ये होती है कि इसमें बिना किसी एडवांस टेक्नोलॉजी जैसे एमआरआई, पीईटी, ईईजी इनका इस्तेमाल किए बिना सिर्फ कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स के थ्रू पता किया जा सकता है कि ब्रेन में कहीं डिसऑर्डर है या नहीं। ज़्यादातर आइटम्स इस टेस्ट में हैं जो कि अलग अलग एस्पेक्ट्स का मेजरमेंट करते हैं और ये आइटम्स अलग अलग तरह से भिन्न हैं। जैसे कुछ आइटम्स बहुत इजी होंगे पर कुछ बहुत कॉम्प्लेक्स। इनकी डिग्री ऑफ डिफिकल्टी वैरी करती है। आइटम्स धीरे धीरे टफ होते जाते हैं। ये आइटम्स अलग अलग एस्पेक्ट के हो सकते हैं। इसका स्टिमुलस जो है, उद्दीपक जो है, जो यूज हो रहा है ये टेस्ट करने के लिए, वो अलग अलग इंद्रियों से जुड़ा हो सकता है। कुछ स्टिमुलस होंगे जो सुनाए जाते हैं, ऑडिटरी नेचर के होते हैं। कुछ वर्बल होंगे जिसे व्यक्ति को बोलकर बताना पड़ता है। कुछ टैक्टाइल हो सकते हैं, यानी टच सेंसेशन से संबंधी हो सकते हैं। आंसरिंग का भी बहुत अलग अलग तरीका इसमें उपलब्ध है। जैसे कुछ ओपन एंडेड आंसर्स हो सकते हैं, जैसे पार्टिसिपेंट से कुछ चीज़ें पूछी गई और वो एक इंटरव्यू के फॉर्मेट में बिल्कुल अपने जवाब अपने शब्दों में बताता जाए। मोटर एक्टिविटीज़ कुछ करनी हो सकती हैं, कुछ गतिविधियां हाथ पैरों से करके दिखानी हो सकती हैं। स्पीच आपकी देखी जा सकती है, टेस्ट की जा सकती है कि आप कैसे बोल रहे हैं। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी हो सकते हैं, कुछ वस्तुनिष्ठ प्रकार के क्वेश्चंस ऑप्शंस के साथ, जिसमें पार्टिसिपेंट को ऑप्शन चुनना होता है सही वाला। और भी तरीके हैं जिससे आइटम एक दूसरे से अलग होते हैं। कुछ आइटम्स टाइम्ड होते हैं, कुछ अनटाइम्ड। टाइम्ड आइटम्स वो होते हैं जिनके लिए एक टाइम लिमिट फिक्स है। अगर उन्होंने वो क्वेश्चन या वो आइटम उतनी देर में जितना टाइम उसके लिए फिक्स है में नहीं सॉल्व किया तो उस आइटम पे कोई स्कोर नहीं मिलेगा। अगर टाइम बीतने के बाद उन्होंने सही सॉल्व भी कर लिया तो भी उन्हें पॉइंट्स नहीं मिलेंगे। और कुछ आइटम्स अनटाइम्ड हैं, यानी उसमें टाइम की कोई बाध्यता नहीं है, जितनी देर वो ले सकें उतना लेकर क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं।
इंफॉर्मेशन भी काफ़ी अलग अलग तरह की होती है आइटम्स में। तो ये सब पहलू हैं जहाँ पर आइटम्स एक दूसरे से भिन्न होते हैं। इसमें 11 मेजर सेक्शंस बटे हुए हैं 11 मेजर एरियाज़ हैं जिसका असेसमेंट होता है, जिसका टेस्ट होता है, जिससे हमें पता चल सकता है कि इन एरियाज़ में से कहाँ पर ब्रेन में डिफ़िकल्टी है या प्रॉब्लम है। जैसे एक एरिया मोटर स्किल्स का है। मोटर स्किल्स मतलब बॉडी के मूवमेंट से रिलेटेड चीज़ें। अगर उसमें ये पता चलता है कि इंसान वैसे क्वेश्चंस नहीं कर पा रहा है, उन आइटम्स को सही से सॉल्व नहीं कर पा रहा है जो मोटर एक्टिविटी से रिलेटेड है तो इससे पता चलता है कि ब्रेन का वो हिस्सा जो मोटर एक्टिविटी कंट्रोल करता है, यानी मेनली आपका फ्रंटल कॉर्टेक्स जो आपका अग्रपाली है मस्तिष्क का, वहाँ पर कुछ दिक्कत हो सकती है, वहाँ पे ब्रेन डिसऑर्डर हो सकता है। इसी तरह रिदमिक एंड पिच एबिलिटीज जो हैं, वो म्यूज़िक या सुनी हुई बातें, लैंग्वेज का असेसमेंट करती हैं कि पार्टिसिपेंट कितना सही से ये चीज़ें सुन और समझ पा रहा है। और वहाँ पर अगर दिक्कत दिखती है तो पता चलता है कि टेम्पोरल लोब जो आपका है, शंखपाली, जो लिसनिंग संबंधी चीज़ों के लिए उत्तरदायी है, हो सकता है वहाँ पर कोई डिसऑर्डर हो। इसी तरह से टैक्टाइल एबिलिटीज यानी त्वचा में जो आपको छुअन पता चलती है, जो टच सेंसेशन है, उससे संबंधित कुछ परेशानियाँ। एक्सप्रेसिव स्पीच, जब आप बोलकर कोई चीज़ एक्सप्रेस करते हैं। रिसेप्टिव स्पीच, आप स्पीच को सुनकर, बात को सुनकर, वार्तालाप को सुनकर कितना समझ पा रहे हैं। रीडिंग, राइटिंग, अर्थमेटिक की स्किल्स, मेमोरी की स्किल्स, आपकी स्मृति कैसी है, उससे संबंधित प्रश्न। विजुअल स्पेशल स्किल्स और इंटेलेक्चुअल एबिलिटी भी, मतलब आपका इंटेलिजेंस लेवल कैसा है। ये सारी चीज़ें 11 मेजर एरियाज में टेस्ट होती हैं इस बैटरी में, और हम लोग हर एरिया, हर सेक्शन आगे देखेंगे कि उसमें किस प्रकार के क्वेश्चंस होते हैं। लुरिया-नेब्रास्का न्यूरोसाइकोलॉजिकल बैटरी को जब भी आप पार्टिसिपेंट को या क्लाइंट को या पेशेंट को करवाने जाएँ तो उससे पहले उसे कुछ इन्फॉर्मेशन देनी पड़ती है। पर उस इन्फॉर्मेशन के पहले जो भी एडमिनिस्टर कर रहा है, चाहे वो साइकोलॉजिस्ट हो, चाहे कोई क्लिनिशियन हो, डॉक्टर हो, उन्हें ये फोकस करना चाहिए कि पेशेंट को आम तौर पे कहाँ दिक्कत महसूस हो रही है, उसके परसेप्शन में कहाँ समस्या नज़र आ रही है। अगर कुछ दिक्कत दिख रही है उसकी बातचीत में, उसकी याददाश्त में, तो इससे कुछ आइडिया लग सकता है एग्जामिनेशन शुरू करने के पहले ही कि हमें इन 11 एरियाज में कहाँ पर दिक्कत दिखने वाली है। तो इसलिए टेस्ट शुरू करने के पहले भी जो हमारा क्लाइंट है या पेशेंट है, उसके बिहेवियर पर बहुत फोकस करना ज़रूरी है।
इस टेस्ट में प्रेफरेबल होता है अगर पेशेंट सहारे के साथ भी अगर पॉसिबल हो तो बेड पर बैठ पाए और एक हार्ड सरफेस अवेलेबल हो, फॉर एग्जांपल एक छोटा टेबल जिस पर टेस्ट मटेरियल्स प्रेजेंट किए जा सकें और जो हमारा पेशेंट है, क्लाइंट है, उसे लिखने की सुविधा हो उस पर रखकर। ये ज़्यादा प्रेफरेबल है, ज़्यादा अच्छा है, इससे ज़्यादा टेस्टिंग में बेहतर रिजल्ट्स आएँगे। हालाँकि अगर ज़रूरत पड़े तो एक एडमिटेड पेशेंट जो है, जो लेटा हुआ है बेड पर, हॉस्पिटल बेड पर, उस पर भी ये टेस्ट कराया जा सकता है। जो एग्जामिनर है, जो टेस्ट करा रहा है, उसे चाहिए कि वो पेशेंट के ठीक ऑपोजिट साइड पर बैठे और जो भी विजुअल मटेरियल्स प्रेजेंट कर रहा है, जो भी दिखाने वाली चीज़ें हैं पेशेंट को, वो उसकी नज़रों के सीध में दिखाए, न नज़रों के लेवल से नीचे, न ऊंचाई पर। इस बैटरी को कई सेशंस में कराया जा सकता है। ज़रूरी नहीं है कि एक ही सत्र में पूरा कराया जाए, क्योंकि अक्सर जब हम ब्रेन डिसऑर्डर या ब्रेन डैमेज का टेस्ट करते हैं तो पेशेंट अगर एबनॉर्मल पेशेंट है, उसको कुछ ब्रेन में चोट पहुँची है, तो नहीं पॉसिबल है कि वो एक सिटिंग में, एक सत्र में सारे क्वेश्चन सॉल्व कर पाए। वो जल्दी थक सकता है, उसे कुछ और तरह की असहजता या प्रॉब्लम महसूस हो सकती है। उस केस में इस टेस्ट को कई सेशंस में, कई सत्रों में डिवाइड किया जा सकता है। कितने सत्र होंगे ये डिपेंड करता है एग्जामिनर के ऊपर, जिसे पेशेंट की स्थिति को ध्यान में रखते हुए ये तय करना चाहिए कि टेस्ट एक सेशन में कराया जाएगा, दो में कराने की ज़रूरत हो सकती है या उससे ज़्यादा सेशंस लग सकते हैं। अगर पेशेंट थक रहा है या कंसंट्रेशन उसका धीरे धीरे घट रहा है टेस्ट पर से, तो टेस्ट रोक देना चाहिए और इसको नेक्स्ट सेशन में आगे के क्वेश्चंस शिफ्ट कर देने चाहिए। रिपीटिंग या पैराफ्रेजिंग, जो आइटम्स हैं क्या उन्हें रिपीट करना चाहिए? अगर पेशेंट ने एक बार में नहीं सुना, नहीं समझा, तो क्या उन्हें रिपीट करने की ज़रूरत है या पैराफ्रेज करने की ज़रूरत है? मतलब जिन शब्दों में इंस्ट्रक्शंस या आइटम्स लिखे हुए हैं, क्या उन्हें दूसरे शब्दों में बोलना, उसी बात को दूसरी तरह से कहकर समझाना सही है या नहीं इस केस में? तो आइटम सॉल्व करने के लिए जो इंस्ट्रक्शंस होते हैं हर टेस्ट के लिए, जो निर्देश दिए होते हैं, वो रिपीट किए जा सकते हैं या पैराफ्रेज भी किए जा सकते हैं, क्लाइंट बेहतर समझ सके इसके लिए। और ख़ासकर इसकी ज़रूरत तब पड़ती है जब क्लाइंट का कल्चरल बैकग्राउंड या लैंग्वेज बैकग्राउंड कुछ अलग है उससे जिस भाषा में इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं। जैसे अगर इंस्ट्रक्शंस इंग्लिश में है पर पेशेंट को इंग्लिश समझने में दिक्कत है, तो उसे उसकी लोकल लैंग्वेज या जो लैंग्वेज में वो कॉन्फिडेंट महसूस करता है उसमें बताया जा सकता है, ताकि इंस्ट्रक्शंस क्लियर हो और उसे पता हो कि उसे टेस्ट में क्या करना है।
ये अक्सर ज़रूरत पड़ती है ब्रेन डैमेज पेशेंट्स के लिए, क्योंकि उनकी लैंग्वेज एबिलिटीज़ भी थोड़ी पुअर हो जाती हैं। ज़्यादातर आइटम्स पर इंस्ट्रक्शंस जो दिए जाते हैं वो ओरली दिए जाते हैं, बोलकर एग्जामिनर इंस्ट्रक्शंस देता है। लेकिन जहाँ ज़रूरत पड़े वहाँ अगर लिख कर इंस्ट्रक्शंस बताने हो या किसी और तरह से समझाने हो तो भी करना चाहिए। सुनिश्चित ये करना है कि हमारा जो क्लाइंट है उसे इंस्ट्रक्शंस बहुत ही सही से समझ में आ गए हों। कभी-कभी इसके लिए डिमॉन्स्ट्रेशन की भी ज़रूरत पड़ सकती है। एग्जामिनर को कुछ चीज़ें करके बतानी पड़ सकती हैं कि क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है। जब ऐसी ज़रूरत पड़े तो स्केल C2, C5 और C10 इनको छोड़कर बाकी स्केल्स पे जो आइटम है वो रिपीट किए जा सकते हैं, जब तक कि उन स्केल्स के किसी स्पेसिफिक आइटम पर मनाही न की गई हो कि नहीं, ये आइटम्स रिपीट नहीं करने हैं। अगर कोई आइटम एक बार पेशेंट को कराया गया, उसको नहीं क्लियर हुआ, नहीं समझ में आया, तो आइटम्स रिपीट नहीं कर सकते हैं। कुछ केसेस में पॉसिबल है, लेकिन सेक्शन C5 और C10 के आइटम्स को रिपीट नहीं करना होता है। जिन केसेस में आइटम्स रिपीट किए जा सकते हैं वहाँ पर पूरा आइटम रिपीट करना होता है, उसका कुछ एक छोटा हिस्सा नहीं, पूरा पूरा आइटम फिर से कराना होगा। C5, C10 इस तरह के स्केल्स जहाँ पर आप आइटम रिपीट नहीं करा सकते हैं, वहाँ कुछ वैसा नेचर होता है आइटम का कि रिपीट कराने से उसका पर्पस ही खत्म हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल C10 में मेमोरी के आइटम्स रहते हैं। यहाँ पर आपसे उम्मीद की जाती है कि आपने एक बार चीज़ देखी या सुनी तो आप उसको याद रखें और उसको रिपीट करें। अगर वहाँ पर आप आइटम्स दोहराएँगे तो कोई भी पेशेंट आराम से सारे क्वेश्चंस कर लेगा और उसकी मेमोरी में इम्पेयरमेंट कहाँ है, दिक्कत कहाँ है, ये नहीं पता चलेगी। इसलिए इन सारे जो सेक्शंस हैं वहाँ के आइटम्स को रिपीट करने की मनाही है। क्लाइंट को एनकरेज करना, क्वेश्चंस करना, उनको उनको इंस्ट्रक्शंस देना, इनके बारे में भी इस टेस्ट बैटरी में कुछ नियम बनाए गए हैं। जैसे टेस्टिंग शुरू करने के पहले हमें क्लाइंट को पूरी तरह से इन्फॉर्म कर देना चाहिए कि उन्हें कुछ क्वेश्चंस होंगे जिनका आंसर देना है। ये क्वेश्चंस कभी-कभी बहुत सिंपल लग सकते हैं, कुछ-कुछ बेतुके भी लग सकते हैं या बचकाने लग सकते हैं, कुछ बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट भी हो सकते हैं। क्वेश्चंस जैसे भी हों, उन्हें अगर क्लाइंट्स को क्वेश्चंस निरर्थक भी लगें तो भी उन्हें कोशिश करनी है कि अपना बेस्ट दें, कम से कम समय में क्वेश्चंस को करने की कोशिश करें, लेकिन वहाँ पे सुनिश्चित करें कि हड़बड़ी में गलतियाँ नहीं करें। एक्यूरेसी मेंटेन होना ज़रूरी है, क्वालिटी मेंटेन होना ज़रूरी है। तो क्वालिटी और एक्यूरेसी को मेंटेन करते हुए, सटीकता से क्वेश्चंस को सॉल्व करते हुए, अच्छी क्वालिटी के साथ जवाब देते हुए जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी उन्हें टेस्ट को ख़त्म करना चाहिए।
यहाँ पे ये भी ज़रूरी है कि जो एग्जामिनर टेस्ट करा रहे हैं क्लाइंट्स को, वो एक्सपर्टीज रखते हों टेस्ट को एडमिनिस्टर करने में। उन्हें पता होना चाहिए कि इमोशनल डिसऑर्डर से ग्रस्त जो लोग हैं या उन्हें कुछ ब्रेन में डैमेज हुआ है, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर हुआ है, ऐसे पॉपुलेशंस को कैसे टेस्ट करना है, क्योंकि ऐसे लोगों को, ऐसे एडल्ट्स को टेस्ट करने में कई तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं। तो वहाँ पे किस तरह उन्हें ऐसे पेशेंट्स को हैंडल करते हुए टेस्ट कराना है, इसका उन्हें एक्सपीरियंस होना चाहिए। जब भी क्लाइंट किसी क्वेश्चन का आंसर देता है, हो सकता है आंसर गलत न हो पर पर्याप्त न हो। वैसे केस में एग्जामिनर को चाहिए कि वो क्लाइंट या पेशेंट से बोले, क्या आप मुझे कुछ और जानकारी इस बारे में दे सकते हैं? प्रेरित करना चाहिए क्लाइंट को कि और खुलकर वो जवाब दे, तब तक जब तक कि एग्जामिनर सुनिश्चित न कर लें कि पेशेंट को जवाब सही पता भी है या नहीं। लीडिंग क्वेश्चंस नहीं पूछने चाहिए। लीडिंग क्वेश्चंस का अर्थ होता है वैसे क्वेश्चंस न पूछें जिससे क्लाइंट को हिंट लगे कि सही जवाब क्या हो सकता है या ये एग्जामिनर मुझसे क्या सुनना चाह रहा है। फॉर एग्जाम्पल, ये इस टेस्ट का क्वेश्चन नहीं है पर एक लीडिंग क्वेश्चन का एग्जाम्पल देने के तौर पर मान लीजिए अगर आप किसी से जानना चाहते हैं कि वोटिंग के बारे में या मतदान करने के बारे में उनकी क्या राय है, तो एक तरीका हो सकता है कि आप पूछें कि मतदान करने के बारे में आपकी क्या राय है। एक तरीका ये हो सकता है कि आप कहें ज़्यादातर लोग मतदान करने को अच्छा मानते हैं, आपकी क्या राय है। यहाँ सेकंड क्वेश्चन एक तरह का लीडिंग क्वेश्चन है, क्योंकि इससे क्लाइंट को आइडिया लग जा रहा है कि सही जवाब क्या होगा या आप क्या सुनना चाहते हैं, क्योंकि आपने पहले ही कह दिया कि ज़्यादातर लोग मतदान को अच्छा मानते हैं, आपकी क्या राय है। तो इस तरह के क्वेश्चंस नहीं पूछने चाहिए। इस तरह के लीडिंग क्वेश्चंस पूछने से सही अंडरस्टैंडिंग क्या है क्लाइंट की, ये हमें नहीं पता चल पाता। अब स्कोरिंग की अगर बात करें कि स्कोर्स कैसे दिए जाते हैं जो क्वेश्चन सॉल्व किए हमारे क्लाइंट ने या पेशेंट ने, तो स्कोरिंग की दो तरीके हैं, क्वांटिटेटिव स्कोरिंग और क्वालिटेटिव स्कोरिंग। क्वांटिटेटिव स्कोरिंग जैसा नाम से क्लियर है, इसमें स्कोर्स दिए जाते हैं। जैसे किसी भी एग्जाम में क्वेश्चंस आपने सॉल्व किए तो उसमें स्कोर्स आपको मिलते हैं। क्वांटिटेटिव स्कोरिंग में स्कोर्स दिए जाते हैं। तो इसमें स्कोर्स कई चीज़ों पर बेस्ड हो सकते हैं। आपने कितना एक्यूरेटली काम किया है, कितना सटीकता से क्वेश्चन सॉल्व किया है, किस स्पीड से किया है, कितने कम से कम समय में किया है, यानी क्वालिटी क्या है आपके जवाब की, टाइम कितना लगा आपको जवाब देने में, कितने रिपीटिशंस आपने किए, कितने ट्रायल लगे आपको सही जवाब दे पाने में, कितनी बार प्रयास करना पड़ा और कितने रिस्पॉन्सेज आपने दिए। इन सारी चीज़ों के आधार पर स्कोर्स तय होते हैं। जब आपका एक रॉ स्कोर मिल जाता है हर स्केल पर, हर आइटम पर, तो उसको एक स्केल्ड स्कोर में ट्रांसफॉर्म कर दिया जाता है। स्टैंडर्डाइज्ड स्कोरिंग का जो सिस्टम है वो यूज होता है।
क्योंकि दो अलग अलग टेस्ट पर स्कोर्स डायरेक्टली कंपेयर नहीं किए जा सकते। अगर एक टेस्ट में पाँच ही क्वेश्चन है, मान लीजिए, जैसे ग्यारह एरियाज़ हैं इसमें, मान लीजिए एक सेक्शन में पाँच क्वेश्चंस हैं, उसमें आपका स्कोर आता है थ्री और दूसरे क्वेश्चन दूसरे सेक्शन में मान लीजिए बीस क्वेश्चंस हैं, उसमें आपका स्कोर आता है पाँच। तो आप इन दो स्कोर को कंपेयर डायरेक्टली नहीं कह सकते करके कि हाँ सेकेंड टेस्ट में परफॉर्मेंस बेहतर थी क्योंकि उसमें पाँच आया और पहले टेस्ट में तीन आया था। यहाँ पे आपको उनको एक सिमिलर पैरामीटर पर लाना होगा, तब आप कंपेयर कर सकते हैं, क्योंकि पहले वाले टेस्ट में पर्सन ने पाँच में से तीन सही किए थे, दूसरे में बीस में से पाँच सही किए हैं, जो ज़्यादा पुअरर परफॉर्मेंस दिखाता है। तो इसलिए दो अलग अलग सबसेक्शंस के स्कोर को आप डायरेक्टली कंपेयर कर सकें, इसलिए उसको स्केल्ड स्कोर में बदलना पड़ता है मतलब स्टैंडर्डाइज करना पड़ता है स्कोर्स को। और ये स्केल्ड स्कोर ज़ीरो, वन या टू ही हो सकते हैं हर टेस्ट में। ये क्या स्केल्ड स्कोर आप देंगे, ये निर्भर करता है कि क्या रॉ स्कोर आया है। हर सेक्शन में जो रॉ स्कोर आया उसका स्केल्ड स्कोर ज़ीरो होगा, वन होगा या टू होगा, ये मैनुअल में इंफॉर्मेशन दी रहती है, उससे देख के हम कन्वर्ट कर लेते हैं। ये स्कोर्स जो होते हैं अलग अलग स्केल पर, इसको फिर हम टी स्कोर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, जिसका माध्य होता है फिफ्टी, पचास और मानक विचलन होता है दस। मैनुअल की मदद से अगर हम टी स्कोर में कन्वर्ट कर लें तो कंपैरिजन्स हमारे और आसान हो जाते हैं। ओवरऑल स्कोर्स जो आते हैं टेस्ट में, हर सेक्शन में भी और सारे सेक्शंस को मिलाकर एक फुल टेस्ट स्कोर, जितने ज़्यादा स्कोर होंगे उसका मतलब है उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम है पर्सन को। डिसऑर्डर का नेचर उतना सीवियर है, ब्रेन डिसऑर्डर जो है उसमें ज़्यादा समस्याएँ हैं अगर स्कोर हाई आ रहा है तो। जितना कम होगा स्कोर उतनी कम प्रॉब्लम है इसका मतलब। फिर आते हैं क्वालिटेटिव स्कोरिंग पर। क्वालिटेटिव स्कोरिंग हमें ज़रूरत क्यों पड़ी? जब हम स्कोर्स दे पा रहे थे तो उसके बाद इस तरह की स्कोरिंग की आखिर क्या ज़रूरत पड़ी? ये देखने के लिए आपको समझना होगा कि इस टेस्ट में जो भी स्कोर्स दिए जाते हैं वो स्कोर्स खराब किन किन कारणों से आ सकते हैं। अगर कोई क्लाइंट किसी आइटम पर खराब स्कोर पा रहा है तो इसका सिर्फ ये मतलब नहीं होगा कि ब्रेन के उस एरिया में उसे प्रॉब्लम है। इसका ये भी मतलब हो सकता है कि क्लाइंट ने शायद इंस्ट्रक्शंस को, निर्देशों को सही से समझा ही नहीं। शायद क्लाइंट परसिवरेशन दिखा रहा है। परसिवरेशन मतलब होता है कि आपने एक क्वेश्चन करवाया, अब आप दूसरे क्वेश्चन पर पहुँच गए हैं, पर क्लाइंट अभी भी पहले ही क्वेश्चन का जवाब दिए जा रहा है सेकंड क्वेश्चन के लिए भी। थर्ड क्वेश्चन पर आप चले गए, पर अभी वो पहले ही क्वेश्चन का जवाब दिए जा रहा है। तो इसको बोलते हैं परसिवरेशन, मतलब निरंतरता है आपके जवाब में। आप एक क्वेश्चन पर अटके हैं तो उसी पर अटके हैं, उससे आगे नहीं बढ़ पा रहे। तो ये भी रीजन हो सकता है कि स्कोर्स आपके खराब हो।
या कभी-कभी डैमेज एक पर्टिकुलर एरिया में होने से ब्रेन में कुछ अलग तरह के लक्षण आते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका राइट साइड में, राइट हेमिस्फीयर में, दाहिने गोलार्ध में अगर पेराइटल लोब में डैमेज होता है तो आपको कॉन्ट्रालेटरल नेग्लेक्ट की एक सिचुएशन हो सकती है। इसमें क्या होता है कि दूसरी तरफ यानी राइट साइड में डैमेज है तो बॉडी के लेफ्ट साइड के एरिया में आपको कोई चीज़ दिखेगी नहीं। ऐसा नहीं कि अंधापन होगा, बट आप इग्नोर करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक घड़ी देख रहे हैं तो घड़ी का दायां पार्ट आप देखेंगे, दाहिना आधा हिस्सा जो है वो आप देखेंगे, आपको एक दो तीन चार पाँच छः बजता हुआ दिखाई देगा, लेकिन लेफ्ट साइड के डिजिट्स को आप इग्नोर करेंगे। अगर आप शेविंग कर रहे हैं, कोई आदमी है शेविंग कर रहा है, तो वो अपने राइट साइड के फेस को शेव करेगा, लेफ्ट को इग्नोर करेगा, उधर ध्यान ही नहीं देगा। शर्ट पहनेगा तो राइट साइड का हैंड डालेगा, लेफ्ट साइड का डालेगा ही नहीं। ये कॉन्ट्रालेटरल नेग्लेक्ट की सिचुएशन होती है जो राइट साइड के पैराइटल लोब में डैमेज होने से होती है। तो अगर ऐसी सिचुएशन अगर पेशेंट की है तो आपने जो भी उसको दीपक दिखाए हैं, जो भी आइटम्स प्रेजेंट किए हैं, जो स्टिमुलस दिया है, उसका पता चला वो आधा हिस्सा ही देख रहा है, बाकी को इग्नोर कर रहा है, तो उसका जवाब गलत होगा ही होगा। तो यानी अगर हम स्कोरिंग की बात करें तो स्कोर्स खराब कई मायनों में हो सकते हैं, कई रीजन से हो सकते हैं। इसे हमें ये नहीं पता चल सकता कि स्कोर खराब है तो एक्चुअली उसके पीछे क्या रीजन था। साथ ही कभी-कभी ऐसा भी होता है कि पेशेंट ने जवाब तो सही दिया, लेकिन उसके बाद भी ब्रेन में प्रॉब्लम का सिम्टम दिखाई दे रहा है। जैसे अगर कोई इंटेलिजेंस का क्वेश्चन है और क्लाइंट ने सही जवाब दे दिया, पर उसके जवाब देने में आपको डिसार्थ्रिया का सिम्टम दिख रहा है। डिसार्थ्रिया एक बोलने संबंधी समस्या है जिसमें पेशेंट बोलने में काफ़ी तकलीफ महसूस करता है, इतना धीरे बोलता है और अनक्लियर बोलता है, स्पष्ट नहीं बोल पाता है कि सुनने वाले को समझ में नहीं आता है कि क्या बोला जा रहा है। इसका एग्जाम्पल आप आगे आप वीडियो में देखेंगे। तो उसने जवाब सही दिया लेकिन फिर भी उसमें प्रॉब्लम दिख रही है, तो यहाँ स्कोर तो हाई आएगा लेकिन उसमें डैमेज है, फिर भी उसके बिहेवियर में ये पता चल रहा है, पर स्कोर से वो चीज़ नहीं पता चल रही है। इन सब रीजंस की वजह से समझा गया कि यहाँ पे क्वालिटेटिव स्कोरिंग की भी ज़रूरत है, जहाँ पर सिर्फ हम स्कोर्स न दें बल्कि बिहेवियर की भी टेस्टिंग करें कि टेस्ट करने के दौरान हमारे क्लाइंट का या पेशेंट का बर्ताव कैसा था, बिहेवियर कैसा था, उस पर भी फोकस करें और उसके हिसाब से भी स्कोरिंग करें। और इस आधार पे 66 टाइप्स के अलग-अलग स्कोरिंग सिस्टम्स बनाए गए हैं, जो कि आपको अभी नहीं समझने की ज़रूरत है क्योंकि वो कॉम्प्लेक्स तरह की चीज़ें हैं। लेकिन इसमें अलग-अलग सेक्शंस में जब आप अलग-अलग 11 सेक्शंस करा रहे हैं पेशेंट को, तो उसके बिहेवियर में क्या-क्या चेंजेस दिख रहे हैं, क्या-क्या प्रॉब्लम नज़र आ रही है, उसके लिए भी इसमें काउंटिंग की जाती है।
अब आते हैं फाइनली कि जो 11 स्केल्स हैं 11 डिफरेंट एरियाज हैं, वो क्या क्या मेजर करते हैं। पहला एरिया है सी वन जिसका नाम है मोटर फंक्शंस यानी ये शारीरिक गतिविधियों से संबंधित कोई प्रॉब्लम है तो वो डिटेक्ट करता है। इसमें सिंपल तरह के बॉडी के मूवमेंट्स और कॉम्प्लेक्स तरह के बॉडी के मूवमेंट्स पेशेंट से कराए जाते हैं। इसमें कुछ टास्क टाइम्ड हो सकते हैं जिसको एक निश्चित समय सीमा में करना है, कुछ सिंपल हो सकते हैं, कुछ हो सकते हैं जो आपको देखकर नकल करते हुए करना है, एग्जामिनर भी कुछ वो बिहेवियर करेगा, आपको देख के उसके साथ रिपीट करना है। कुछ होते हैं कि एग्जामिनर ने कर दिया, अब वो रुक जाएगा, फिर आपको अपनी याददाश्त से करना है कि उसने किस क्रम में सारी चीज़ें की थी। इसी तरह कुछ मूवमेंट्स होते हैं जो बोला जाए तो करना है, जैसे अगर एग्जामिनर आपको बोलेगा ये कागज़ लीजिए तो आपको कागज़ हाथ में लेना है, कागज़ को चार बार फोल्ड करिए, बराबर बराबर मोड़िए, तो आपको वैसे करना होगा। अब कागज़ को खोल दीजिए, अब उसको ज़मीन पर रखिए, अब उस पर खड़े हो जाइए। तो इस तरह से कुछ कुछ कमांड देगा एग्जामिनर और देखेगा कि मूवमेंट संबंधी डायरेक्शन आप फॉलो कर पा रहे हैं कि नहीं, जो बोला जा रहा है वो चीज़ें आप कर पा रहे हैं कि नहीं। इसमें मुंह के मूवमेंट और टंग का मूवमेंट, आपकी जीभ का मूवमेंट भी चेक होता है। इसके बाद आपको कुछ पिक्चर्स दिखाए जा सकते हैं, कुछ सिंपल शेप्स दिखाए जा सकते हैं, कुछ कुछ आकार जैसे गोल, त्रिकोण, इस तरह के फोटोज दिखाए जा सकते हैं और आपको उसको देखकर कॉपी करने के लिए बोला जाता है, क्योंकि वो भी बॉडी मूवमेंट से संबंधित चीज़ है कि आप अपनी उंगलियां कैसे चला पा रहे हैं। इस वीडियो में हम एक एग्जाम्पल देखेंगे कि मोटर मूवमेंट का टेस्टिंग कैसे कराया जाता है। तीन बार देखकर रिपीट करना है पेशेंट को और तीन बार बिना देखे रिपीट करना है।
Now I will perform a sequence of actions and you have to do it with me three times and independently three times. Now the sequence is fist, edge, palm.
Okay.
Fist, edge, palm.
In motor Luria test, examiner demonstrate and patient performs three series with examiner and three series alone. The scoring is done on following basis. If patient is able to do 6 correct consecutive series, the score is 3. If he is able to do at least 3 correct consecutive series, the score is 2. If he fails alone but performs 3 correct consecutive series with the examiner, score is 1. If he cannot perform 3 correct consecutive series even with the examiner, score is 0. Application of motor Luria test is that in frontal lobe lesions, the tasks which require temporal organization and execution of successive lesions, they are impaired. Either simplification, that is two gestures instead of three, and perseveration, inappropriate repetition of the same gestures may be observed.
सेकेंड सेक्शन इसमें है सी टू जिसका सिंबल होता है, और इसका नाम है रिदमिक एंड पिच स्किल्स इसमें रिदम आप कैसे पकड़ रहे हैं म्यूज़िक कैसे समझ रहे हैं, और पिच को कैसे डिफ्रेंशिएट कर पा रहे हैं। मतलब साउंड जो बोला जाता है, उसमें तीखापन जो होता है, उसको पिच कहते हैं। जैसे लड़कियों की साउंड थोड़ी श्रिल होती है, तीखी होती है। लड़कों की साउंड थोड़ी भारी होती है, उसमें तीखापन उतना नहीं होता है, उसको पिच कहते हैं। तो पिच का डिफरेंस आप कैसे समझ पा रहे हैं दो साउंड के बीच में, ये टेस्ट किया जाता है इसमें। तो इस सेक्शन का पहला आधा हिस्सा जो होता है, उसमें आपको कुछ साउंड सुनाई जाएँगी, जिसके लिए एक कैसेट ऑलरेडी आता है इस टेस्ट मटेरियल के साथ, उसको हम बस टेप रिकॉर्डर में लगाकर प्ले कर देते हैं। उसमें दो साउंड्स सुनाई जा सकती हैं कुछ आइटम में, और उसमें आपको बताना है कि सेम पिच है कि डिफरेंट पिच है। इसके लिए आपके पास शीट एक रहती है, उसमें आइटम नंबर पड़ा रहता है कि पहला साउंड सुनाया गया, दो अलग म्यूज़िक सुनाई गई या दो आवाज़ें सुनाई गई, उसमें सेम पिच थी कि डिफरेंट पिच थी, तो आपको बस सेम या डिफरेंट, सेम या डिफरेंट लिखना रहता है उसमें। इसी तरह से कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं जिसमें दो टोन सुनाई जाएगी और आपको बताना है किसकी पिच ज़्यादा थी, किस वाले की, पहले जो सुनाया गया उसकी या उसके बाद वाले की, तो इस तरह से रिस्पॉन्स देना होता है। कुछ क्वेश्चंस रहेंगे जिसमें आपको कुछ टोन सुनाई जाएगी और आपको वो गाकर या बोलकर गुनगुनाकर बताना है। तो आप कैसे म्यूजिक की समझ रख रहे हैं या जो वॉइस आपने सुनी उसको कैसे रिप्रोड्यूस कर पा रहे हैं, ये क्वेश्चंस इसमें होते हैं जो टफ होते जाते हैं। सारे क्वेश्चंस जो इसमें हैं इजी से शुरू होते टफ की तरफ जाते हैं। दूसरा आधा हिस्सा जो है इस टेस्ट का, उसमें रिदम के स्किल्स देखा जाता है। इसमें आपको कुछ टोन सुनाए जाएँगे एक सीक्वेंस में कर करके, एक के बाद दूसरा टोन इस तरह से, और आपको पहचानना है, क्रम पहचानना है चीजों का। इसी तरह से कुछ रिदम सुनाया जाएगा, आपको पहचानना होता है कि क्या वो दोनों म्यूजिक सेम था या डिफरेंट था। इसी तरह से कुछ रिदम के पैटर्न्स होंगे जो आपको बोला जाएगा कि ये म्यूजिक प्रोड्यूस करो या इस गाने के धुन गुनगुना के बताओ, तो आपको उस तरह से करके परफॉर्म करना पड़ता है। तो रिदम या म्यूजिक का आपको कितना सेंस है, आप वो कितना समझ पा रहे हैं, एक आम इंसान की समझ जो होती है वो है कि नहीं, या वो डैमेज वहाँ पर कुछ हो गया है ब्रेन में, ये चीज टेस्ट करने के लिए ये वाला सेक्शन होता है। फिर आता है section C three, tactile functions, जिसमें टच संबंधी कि आपको टच सेंसेशन है कि नहीं, त्वचा का सेंसेशन है कि नहीं, इससे संबंधी सवाल होते हैं।
इस सेक्शन में कुछ बहुत सिंपल क्वेश्चंस भी हो सकते हैं, पर धीरे धीरे कठिनाई बढ़ते जाती है फिर कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस हो सकते हैं। जैसे इसमें सबसे पहले क्या किया जाता है कि पेशेंट की आँख पर एक पट्टी बाँध दी जाती है ताकि वो कुछ देख ना पाए। इसके बाद पेशेंट को हाथ पर या उंगलियों पर टच किया जाता है। कभी उसको किसी शार्प चीज़ से टच किया जाएगा जो चुभता हुआ सा रहेगा, इतना नहीं कि डैमेज करे या बहुत ज़्यादा हर्ट करे पेशेंट को, पर कभी किसी सॉफ्ट चीज़ से टच किया जाएगा, कभी किसी हार्ड चीज़ से टच किया जाएगा। जैसे मान लीजिए एक बहुत ही शार्प की हुई पेंसिल से टच किया जा सकता है, या एक ऐसी पेंसिल जिसका एज बहुत शार्प नहीं है, मतलब जिसको आपने शार्पनर से छीला हुआ नहीं है, उससे टच किया जा सकता है। पेशेंट को बताना होता है कि शार्प टच था या ब्लंट तरह का टच था। इसी तरह से हार्ड और सॉफ्ट टच के बीच में अंतर करना होता है। उनको किसी कड़ी चीज़ से छुआ जाए, किसी सॉफ्ट चीज़ से छुआ जाए तो उनको बताना होता है, क्योंकि वो देख नहीं रहे हैं कि किस चीज़ से छुआ गया है, उनकी आँख पर पट्टी बंधी है, तो बस उनको महसूस जो हो रहा है उसके आधार पर बताना है, जिससे पता चलता है कि त्वचा का सेंसेशन उनका कैसा है। इसी तरह से उनके हाथों पर या उंगलियों के पोरों पर कुछ संख्या लिखी जा सकती है या अल्फ़ाबेट ABCD टाइप का लिखा जा सकता है और उन्हें बताना होता है कि क्या लिखा गया। तो उनकी आँख पर पट्टी बंधी है, उन्हें कुछ दिख नहीं रहा है और पेन से नहीं लिखते हैं कि बिल्कुल लिखा ही जाए हाथ पर, सिर्फ कोई ऐसी चीज से जिससे कि दबाव पता चले पेशेंट को। जैसे एक बॉल पॉइंट पेन यूज कर सकते हैं खाली रिफिल के साथ, जिसे कुछ लिखा है नहीं वहां पर, इंक से कुछ ना लिखा है, पर आपकी उंगली के पोरों पर ए लिख सकते हैं, डी लिख सकते हैं, कोई नंबर लिख सकते हैं फोर फाइव नाइन, और फिर पेशेंट को बताना होता है कि क्या नंबर लिखा। यहाँ पर ध्यान देना होता है कि क्योंकि एग्जामिनर सामने बैठा हुआ है पेशेंट के, तो वो अपनी तरफ से नंबर ना लिखे, उसे ऐसे लिखना है कि पेशेंट के अपनी तरफ से वो नंबर सीधे उसको समझ में आए हाथ पर। तो फिर पेशेंट को बताना होता है कि क्या नंबर मेरे हाथ पर लिखा गया या क्या अल्फाबेट लिखा गया, उसे पहचानना होता है। बस जो टच हो रहा है या जो मूवमेंट हो रहा है उसके त्वचा पर, उसके आधार पर उसे पहचानना होता है। इसी तरह से एग्जामिनर फिर आंख पर से पट्टी हटा सकता है और कुछ मूवमेंट करके दिखा सकता है अपने हाथ से, जो कि जो पेशेंट है या क्लाइंट है उसे भी रिप्रोड्यूस करना होता है, उसे भी वो एक्ट करके कॉपी करके दिखाना पड़ता है कि वो समझ पा रहा है या नहीं। कुछ चीज़ों को आपको टच से छूकर पता करना पड़ता है। आंख पर पट्टी बांधी जाती है और रोज़मर्रा की घर की जो चीज़ें हैं वो आपके सामने रखी जा सकती हैं एक एक करके, और आपको सिर्फ टच के आधार पे बताना है कि क्या चीज़ आपके सामने रखी गई। जैसे कप है, पेन है, ग्लास है, बॉल है, इस तरह की चीज़ें एक एक करके आपके सामने रखी जाएंगी जो रोज़मर्रा की चीज़ें दैनिक जीवन में इस्तेमाल होती हैं, और उसको आपको सिर्फ टच से बताना है, पहचानना है कि ये क्या चीज़ मेरे सामने रखी गई। अगला सेक्शन होता है सी फोर, जिसको विजुअल या स्पेशल फंक्शंस भी कहते हैं।
इसमें कुछ बेसिक दृष्टि संबंधी चीजें आपकी चेक की जाती हैं और स्पेशल फंक्शन कि आपको स्पेस की क्या जानकारी है। स्पेस मतलब अंतरिक्ष से यहाँ नहीं है, स्पेस का मतलब कि आपके आसपास की जो स्पेस है, कोई चीज कहाँ है, कितनी दूरी, कितनी ऊंचाई, कितनी नीचाई पर है, इस चीज का आकलन कर पाना, इसको टेस्ट किया जाता है। इसमें आइटम्स होते हैं जिसमें कुछ सिंपल चीजें आपके सामने प्रस्तुत की गई, उनको देखकर पहचानना, उनका नाम बताना, ये दृष्टि संबंधी आपके सेंसेशन सही काम कर रहे हैं, इंद्रियाँ सही काम कर रही हैं, इसकी पहचान होती है कि सामान आपके सामने रखा गया, आप देखकर बता दें कि वो क्या चीज़ है, उसका नाम क्या है। इसी तरह कुछ चीज़ों की फोटो पहचाननी पड़ती है, जैसे आपको शेर की फोटो दिखा दी गई, आपको उसका नाम बताना है कि क्या चीज़ की तस्वीर है ये। कुछ लाइन की ड्राइंग्स बनी हो सकती हैं, कुछ अलग अलग शेप्स बने हो सकते हैं, आपको बताना होगा कि ये स्क्वायर है, ये रेक्टेंगल है, इस तरह से। कुछ चीज़ें जम्बल्ड अप हो सकती हैं, मिक्स्ड अप हो सकती हैं, जैसे कि कोई चेहरा दिखाया जा सकता है, आंख की जगह नाक है, कान की जगह मुंह है, आपको पहचानना होगा कि एक्चुअली वो किस चीज की पिक्चर है, क्या है वो जो गड़बड़ तरह से दिखाया गया है। इसी तरह से कुछ फोटोज दिखाई जा सकती हैं जिसका कुछ हिस्सा मिटा हुआ है, लेकिन फिर भी आप उसको पहचान पा रहे हैं कि नहीं। जैसे कुर्सी है, उसके कुछ कुछ हिस्से मिटे हुए हैं, एक पैर नहीं दिख रहा है, कुछ पीछे का हिस्सा नहीं दिख रहा है, कहीं और कुछ मिटा हुआ सा है, पर भी आप पहचान पा रहे हैं कि नहीं। रेवेंस प्रोग्रेसिव मैट्रिसेस एक टेस्ट होता है, आपको पता होगा, उसके भी कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं जिसका एग्जाम्पल यहाँ पिक्चर में दिखाया जा रहा है, जहाँ पे कोई एक टारगेट इमेज दिखाई जाती है, नीचे चार पांच ऑप्शंस होते हैं, उसका एक हिस्सा गायब कर दिया जाता है पिक्चर का और बताना है पैटर्न को देखते हुए कि उस जगह नीचे दिए हुए ऑप्शंस में से कौन सा पैटर्न वहां पर सही आएगा, सही फिट बैठेगा, ये आपको पहचानना होता है। बाय the way, यहाँ जो क्वेश्चन दिखाया हुआ है उसका सही ऑप्शन होगा सी। इसी तरह से कुछ ब्लॉक्स या लकड़ी के गुटके आपको दिए जाते हैं और उनसे कुछ कुछ डिजाइन्स बनाने के लिए बोली जा सकती हैं। तो ये सब टेस्ट है कि आपकी दृष्टि संबंधी जो फंक्शंस है वो सही काम कर रहे हैं और आपको आइडिया है कि थ्री डी चीजें कैसी दिखती हैं, कैसे बनानी है, क्या है, उनको पहचानना, ये सारी चीजें इसमें टेस्ट होती हैं। फिर आता है अगला सेक्शन सी फाइव, जिसका नाम है रिसेप्टिव स्पीच, मतलब आप स्पीच या बातचीत सुनकर कितना समझ पा रहे हैं। इस सेक्शन में चेक किया जाता है कि पेशेंट क्या जो चीजें बोली जा रही हैं वो सुनकर समझ पा रहा है कि नहीं, अंडरस्टैंड कर पा रहा है कि नहीं। इसमें सिंपल आवाजें, सिंपल फोनीम्स सुनाए जाते हैं जिसको पेशेंट को पहचानना होता है। फोनीम शब्द जो है उसका अर्थ होता है उच्चारण का सबसे छोटा पार्ट, सबसे छोटा हिस्सा। जैसे अगर मान लीजिए मैं बोलूं काम, तो काम में तीन फोनीम आएंगे, का, आ, म। तो एक एक हिस्सा जो ये है ये फोनीम है, उच्चारण का सबसे छोटा धुन जो है या सबसे छोटी ध्वनि जो है, छोटी से छोटी, उससे छोटा हिस्सा नहीं हो सकता उसका। ये फोनीम्स मिलके शब्द का उच्चारण करवा पाते हैं। तो इनको फोनीम्स कहा जाता है। जैसे मान लीजिए अगर मैं इंग्लिश में बोलूँ सन तो उसमें स, अ, न, तीन चीज़ें हैं। इस तरह से। तो ये फोनीम्स सुनाए जाते हैं, उसको व्यक्ति समझ पा रहा है, सुन पा रहा है कि नहीं। फोनीम्स का उच्चारण साथ में किया जा रहा है, यानी कोई शब्द का उच्चारण किया जा रहा है, तब वो समझ पा रहा है कि नहीं कि क्या शब्द बोला गया। इसी तरह से अलग अलग धुन में और अलग अलग तीव्रता के साथ अलग अलग पिच में आवाज़ें बोली जाती हैं, शब्द बोले जाते हैं और फिर देखा जाता है कि पेशेंट पहचान पा रहा है शब्दों को कि नहीं। इसी टेस्ट का दूसरा पार्ट जो होता है, उसमें सिंपल वर्ड कॉम्प्रिहेंशन देखा जाता है कि सिंपल शब्दों का आप मतलब समझ पा रहे हैं, सुनकर अर्थ समझ पा रहे हैं या नहीं। सिंपल सेंटेंसेस सुनकर उसका अर्थ निकाल पा रहे हैं कि नहीं। कुछ सेंटेंसेस जिसमें विरोधाभासी बातें बोली गई हैं, कुछ सेंटेंस जिसमें कुछ और तरह की चीज़ें बताई गई हैं, कुछ सेंटेंसेस जिसमें किसी तरह का संबंध बताया जा रहा है, लॉजिकल रिलेशनशिप बताया जा रहा है, कुछ सेंटेंसेस जिसका ग्रामर जो है, व्याकरण जो है वो ऊट पटांग तरह का है, सही तरह का नहीं है। इस तरह की चीज़ें सुनाई जाती हैं और फिर आपसे पूछा जाता है कि इसमें सही है या कहीं गड़बड़ी है और क्या गड़बड़ी है, जिससे समझ में आता है कि सुनकर आपको भाषा समझने में क्षमता में कहीं कमी आई है या वो ठीक है। अगला सेक्शन होता है सी सिक्स, जिसका नाम होता है एक्सप्रेसिव स्पीच। रिसेप्टिव स्पीच में जहाँ आप सुनकर चीज़ों को समझ रहे थे, यहाँ आप स्पीच के माध्यम से खुद को एक्सप्रेस कैसे कर रहे हैं, खुद को व्यक्त कैसे कर रहे हैं, यानी आप बोलकर कैसे चीज़ों को व्यक्त करते हैं, वो चीज़ यहाँ पे चेक की जाती है। इसमें कुछ कुछ शब्द या चीज़ें सुनाई जाएँगी जो आपको फिर दोहरा कर बोल कर बताना होता है और शब्द की कठिनाई बढ़ती जाती है। पहले सिंपल शब्द बोले जाते हैं, आप वो ठीक से करते जा रहे हैं तो धीरे धीरे कठिनाई बढ़ती जाएगी और अंत में काफ़ी जटिल तरह के शब्द हो जाते हैं जिसका उच्चारण आपको करके दिखाना होता है। इसी तरह से शब्दों के आगे बढ़ते हुए सेंटेंसेस, कुछ वाक्य बोले जाएँगे जो आपको सुनकर फिर दोहराने होते हैं या पढ़कर दोहराने होते हैं। ये वाक्य कठिन होते जाते हैं धीरे धीरे। कुछ और चीज़ें भी आपको करने के लिए बोली जा सकती हैं, जैसे साल के महीनों का नाम बताइए, हफ़्ते में दिनों का नाम सही क्रम में बताइए, गिनतियाँ कुछ बताइए एक से लेके पचास तक या कुछ इस तरह से। तो कुछ चीज़ें आपको इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं और वो आपको बोल के जवाब उसका देना होता है। सिंपल चीज़ें जो रोज़मर्रा में इस्तेमाल होती हैं।
इसी तरह फिर आपको कुछ पिक्चर्स दिखाई जा सकती हैं, कुछ तस्वीरें, और उसको देखकर आपको बोला जा सकता है कि ये तस्वीर देख के आपके दिमाग में क्या ख्याल आ रहे हैं। इस शब्द, इस इस तस्वीर पर कुछ शब्द कहिए, या इस तस्वीर पर कोई कहानी छोटी सी बनाकर आप बताइए। कभी कभी उन्हें कुछ वर्ड्स दिए जा सकते हैं और उसको सही क्रम में लगाने के लिए बोला जा सकता है। जैसे कोई स्टेटमेंट जिसमें वर्ड्स आगे पीछे कर दिए हैं, उसका कुछ सही अर्थ नहीं निकल रहा है। उसको सही क्रम में कैसे लगाएँ कि एक अर्थपूर्ण वाक्य बन जाए, इस तरह का स्टेटमेंट दिया जा सकता है। यहाँ पर एक्सप्रेसिव लैंग्वेज की जो हम बात कर रहे थे, जो अभी हमने सी सिक्स वाला सेक्शन देखा कि आप व्यक्त कैसे करते हैं बोलकर चीज़ों को, उसका टेस्ट यहाँ पर दिखाया जा रहा है लुरिया नेब्रास्का की बैटरी यूज़ करते हुए। पहला एग्ज़ाम्पल एबनॉर्मल केस का है। इस महिला के दिमाग में कुछ प्रॉब्लम है, डिसऑर्डर है, इसके लैंग्वेज संबंधी दिक्कत है। तो इनका जवाब आप देखिएगा किस तरह का है और साइड में फिर दूसरा वीडियो है जिसमें नॉर्मल व्यक्ति कैसे जवाब देता है वो दिखाया गया है। दोनों में क्योंकि इंग्लिश में बोला हुआ है, हो सकता है कुछ लोगों को नहीं क्लियर होगा, पर कोई बात नहीं, आप सिर्फ़ देखिए कि कैसे बोला जा रहा है। आपको समझ में आएगा कि कैसे एबनॉर्मल पर्सन जो है वो कई जगह अटकेगी, नहीं बोल पाएगी, मना करेगी कि मुझे नहीं बोलने आ पा रहा है, जबकि नॉर्मल पर्सन बहुत ही फ्लुएंटली, बहुत ही आराम से हर चीज़ बोल पाएगी। एबनॉर्मल पर्सन में ध्यान दीजिएगा, जो अभी हमने एक वर्ड देखा था डिसआर्थरिया, कि जवाब हो सकता है इंटेलिजेंस के क्वेश्चंस का पेशेंट दे जाए, लेकिन डिसआर्थरिया के सिम्टम्स दिखाएँ। और मैंने बताया था कि डिसआर्थरिया का मतलब कि उनकी बोलने की तकलीफ़ होती है, वो बहुत क्लियर उच्चारण नहीं करते हैं, बहुत साफ़ तौर पे नहीं बोल पाते, लगता है बहुत मेहनत लग रही है बोलने में, तो सामने वाले को सुनकर बहुत चीज़ें समझ में नहीं आती हैं। आपको इस एबनॉर्मल लेडी में ये चीज़ें दिखाई देंगी, इसको आपको बोलने की इसकी भाषा जो है बहुत क्लियर नहीं समझ में आ पाएगी। तो देखते हैं कि एक्सप्रेसिव लैंग्वेज का टेस्ट कैसे कराया जाता है और रिस्पॉन्स कैसा आता है एक पेशेंट का जिसके ब्रेन में डिसऑर्डर है और एक नॉर्मल पर्सन का।
So you feel like you're able to understand everything that's said? Pretty clear and understanding? Okay. I'm just going to have you read this and then do what it tells you to do. Very good. Close your eyes and you close your eyes. Can you say this? No ifs, ands, or buts.
No L I R
That, that's hard?
Yeah.
Okay. Can you tell me what this is right here?
When
Very good. And what is this?
what
And what would this be?
N N
Okay. Okay. And what do you do with the pen?
Y
Okay. I'm going to just show you this picture, and can you tell me what this picture is about? Can you see it's kind of
uh, <laughs> four um five I the um of s s
the, the boy sliding outside? Okay. Um, can you make up a little story about it?
uh, was fair go to the the um I mean
Okay.
uh
Okay.
too much um
Too much? Okay. That's fine. Okay. The red ball is on top of the table. The baby is under the chair.
and hard to when uh
Okay.
uh um uh, yeah I don't know.
I'm going to show you this picture, and I want you to just look at it and tell me what you think that picture depicts.
This looks like a mother and her son, and they're playing together, and she's giving him a piggyback ride, and they're laughing and having a fun time together.
Very good. Now what I want you to do is to write oh, a sentence about that picture.
Very good. And she wrote, a mother and a son are playing together. What I'd like to do now is to just read this uh, paragraph. I'm going to put your reading glasses on, that's fine. And just start right here and just go ahead and read until I tell you to stop.
When people feel ordinary anxiety, they are usually thinking about something bad that has happened or could happen. Those thoughts seem to offer reason enough for the anxiety, but sometimes nervousness lasts a long time, becomes overwhelming, or starts to affect daily activities and relationships. At that point, it's time to think about whether an anxiety disorder is part of the cause.
Okay, very good. So what is what was this paragraph about that you read?
Anxiety?
Okay. And what are the, some of the things that uh, would indicate that there's a problem with anxiety?
If things that you're worried about interrupt your daily activities or your relationships with people.
Very good. What is this?
A pen, right?
And what do you do with it? Good. What is this?
A watch,
And good. And what's this part of the watch?
a stem,
Very good. What would this be?
a ring,
Very good. And what would um, this be?
tie.
Good. Can you uh, repeat the sentence to me, or for me? No ifs, ands, or buts.
No ifs, ands, or buts.
Very good.
फिर अगला सेक्शन आता है सी सेवन राइटिंग। इस सेक्शन में बेसिक राइटिंग स्किल जो है वो व्यक्ति की ठीक है कि नहीं, सिंपल स्पेलिंग्स लिख पा रहा है व्यक्ति या नहीं, कुछ लेटर्स और शब्द देखकर कॉपी कर पा रहा है कि नहीं, अपनी याददाश्त से कुछ शब्द लिख पा रहा है कि नहीं, कुछ वर्ड्स का उच्चारण किया जा रहा है एग्जामिनर द्वारा, उनको सुनकर लिख पा रहा है कि नहीं। तो लिखने की अलग-अलग विधियों से टेस्टिंग होती है कि लिखने की स्किल में कहाँ दिक्कत आई है। इसी तरह सी एट रीडिंग, इसमें पढ़ने की क्या शैली है व्यक्ति की, उसमें कहीं दिक्कत तो नहीं आई है, इसकी टेस्टिंग की जाती है। तो इसमें कुछ शब्द लिखे होंगे, कुछ अक्षर लिखे होंगे जिसको पढ़कर व्यक्ति को बताना होगा। इसी तरह से कुछ आवाजें होंगी, उनको बोलकर दिखाना होगा कि सही से उच्चारण कर पा रहे हैं कि नहीं, कुछ चीजें लिखी हैं उसको बोलकर उच्चारण सहित बताना है कि रीडिंग कर पा रहे हैं कि नहीं, लाउडली बोलकर बताना होता है। कुछ वर्ड्स जो होंगे वो कठिन होते जाएँगे, सिंपल वर्ड्स तो कोई भी पढ़ लेता है लेकिन वर्ड्स टफ भी होते जाते हैं, उनको कैसे पढ़ पा रहे हैं। इसी तरह स्टेटमेंट्स दिए रहेंगे, वाक्य लिखे रहेंगे, सिंपल वाक्य रहेंगे शुरुआत में पर धीरे धीरे कठिन होते जाएँगे, उनको सही से पढ़ पा रहे हैं कि नहीं। छोटी छोटी कहानियाँ दी हो सकती हैं जिसको रीड करना हो सकता है, जैसे क्लास में बच्चों को कहानियाँ रीडिंग कराई जाती है कि एक एक पैराग्राफ से बच्चे पढ़ते हैं, इसी तरह से रीडिंग करने के लिए बोला जाता है स्टोरीज की। और अगर सही से रीडिंग कर पा रहे हैं, कुछ खास दिक्कत नहीं लग रही है, एक आम इंसान जैसे रीडिंग कर पा रहे हैं, तो ये नॉर्मल माना जाता है।
अगला सेक्शन सी नाइन जिसमें अर्थमेटिक चेक होता है। आपकी मैथ्स की एबिलिटी कैसी है, ये चेक होता है। शुरुआत में सिंपल क्वेश्चंस रहते हैं, जैसे नॉर्मल वन टू थ्री फोर जो होता है अरेबिक नंबर्स वो लिखे होंगे और आपको पढ़ के बताना होगा क्या लिखा हुआ है। इसी तरह फिर रोमन नंबर्स लिखे होंगे वन टू थ्री फोर या और नंबर्स रोमन अक्षरों में लिखे होंगे, वो पढ़ के आपको पहचानना है। नंबर्स के कुछ कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, वो आपको पढ़ने होंगे। कुछ सिंपल मैथ्स के क्वेश्चंस हो सकते हैं, जोड़ के, घटाव के, गुणा या भाग के। कुछ एल्जेब्रा की प्रॉब्लम्स हो सकती है, बीजगणित के कुछ सवाल हो सकते हैं, सिंपल से सवाल हो सकते हैं, वो सॉल्व करके दिखाना होता है। इसी तरह दो क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसमें सौ से शुरू करते हुए, पीछे जाते हुए आपको एक बार सात घटाते हुए बोलना होता है, एक बार तेरह घटाते हुए। जैसे सौ में से आपने सात घटाया तो पहले आप बोलेंगे सौ, फिर तिरानवे, फिर सात और घटाएँगे छियासी, ऐसे कर करके आपको बोलते जाना होता है। जब तक एंड तक नहीं पहुँच जाए, वन के करीब नहीं पहुँच जाए। तो सात अपने दिमाग में सब्ट्रैक्ट करते करते शब्दों को बोलना होता है, अक्षरों को, नंबरों को बोलना होता है। इसी तरह दूसरे आइटम में तेरह घटाते हुए बोलना होता है, सौ से शुरू करते हुए। तो सौ पहले बोलेंगे, फिर सतासी बोलेंगे क्योंकि तेरह घटा, फिर तेरह और घटा के अगला नंबर जो आएगा वो बोलेंगे। ये दिमाग में करना होता है, इसके लिए कोई पेपर पेंसिल नहीं दिया जाता है। तो ये चीजें क्वेश्चंस इसमें कराते हैं जिससे अर्थमेटिक एबिलिटी चेक हो जाती है। सी टेन होता है मेमोरी, आपकी स्मृति कैसी है वो चेक करते हैं इसमें। कहीं एमनेशिया के कुछ लक्षण तो नहीं है, याददाश्त विलुप्त तो नहीं हो गई है, ये चीज इसमें चेक की जाती है। इसमें पार्टिसिपेंट्स जो हैं या क्लाइंट या पेशेंट, उसको एक लिस्ट दिया जाता है कुछ वर्ड्स का, जिसको उन्हें याद कर लेना होता है। कुछ पिक्चर्स दिखाई जा सकती हैं जिसको उन्हें याद कर लेना होता है और थोड़ी देर बाद उनसे पूछा जाता है कि क्या आपको दिखाया गया था, क्या शब्द थे, वो सारे लिस्ट के सारे शब्द बताइए, उसी क्रम में बताइए, क्या पिक्चर्स दिखाई गई थी, वो पिक्चर जो दिखाई गई थी चार और नई पिक्चर्स के साथ मिक्स करके उनके सामने प्रस्तुत की जा सकती है और उन्हें पहचानना होता है कि कौन सी इसमें से पिक्चर मुझे पहले दिखाई गई थी। इसी तरह से कभी-कभी उनको एक लिस्ट याद करने दी जाती है शब्दों की। एक लिस्ट जब याद कर रहे हैं तो बीच में अड़चन पैदा कर दी जाएगी, अवरोध पैदा कर दिया जाएगा, रोक दिया जाएगा उनको बीच में और फिर दोबारा याद करने दिया जाएगा। फिर रिकॉल लिया जाएगा कि अब कितने वर्ड्स वो बता पा रहे हैं जब अवरोध पैदा किया गया, और एक बार पूरी तरह से करने दिया जाएगा बिना किसी अवरोध के और देखा जाएगा कि तब कितने वर्ड्स वो याद कर पा रहे हैं। इसी तरह से कोई स्टोरी सुनाई या पढ़ाई जा सकती है और कुछ देर बाद उनसे फिर स्टोरी पूछी जाएगी कि क्या स्टोरी थी। तो वहाँ पे देखा जाता है कि स्टोरी का कितना हिस्सा उनको परफेक्टली याद है, क्या-क्या चीज़ें वो भूल गए या छोड़ दिए बताना, उन्हें याद नहीं रहा, और कितना वो सही-सही रिपीट कर पाए, बता पाए।
इसी तरह कुछ पिक्चर्स दिखाए जाते हैं और पिक्चर्स को दिखाते समय उसके साथ कुछ शब्द बोले जाते हैं और कुछ देर बाद फिर वही पिक्चर्स दिखा के टेस्ट किया जाता है कि इस पर क्या शब्द बोला गया था। ज़ाहिर सी बात है कि जो पिक्चर दिखाई जा रही है उसका नाम नहीं बोलते। जैसे मान लीजिए अगर मैंने कप की पिक्चर दिखाई पेशेंट को तो कप नहीं बोलेंगे क्योंकि वो तो आदमी अपने दैनिक अनुभवों से जानता ही है। कप की पिक्चर दिखाते हुए हम बिल्ली बोल सकते हैं, कमल की पिक्चर दिखाते हुए हम पेन बोल सकते हैं और व्यक्ति को ये चीजें याद रखनी पड़ती हैं। दोबारा वो पिक्चर दिखाई जाए तो उसके साथ क्या शब्द बोला गया था ये उन्हें बताना होगा। तो इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं जिससे मेमोरी टेस्ट होती है, स्मृति कैसी है इसका टेस्ट होता है। लास्ट स्केल होती है C eleven intellectual processes, intelligence की टेस्टिंग। तो जैसे वेक्सलर्स एडल्ट इंटेलिजेंस स्केल में अलग अलग सेक्शंस होते हैं, जैसे कॉम्प्रिहेंशन का टेस्ट, पिक्चर अरेंजमेंट का टेस्ट, अर्थमेटिक का टेस्ट, सिमिलैरिटी और वोकेबुलरी का टेस्ट, इस तरह के सारे टेस्ट इसमें इस्तेमाल होते हैं। ये टेस्ट क्या होते हैं इसके लिए अगला सेक्शन जो हम देखेंगे अगले वीडियो में, जिसमें Halstead Reitan neuropsychological test battery हम देखेंगे, उसमें वेक्सलर्स एडल्ट इंटेलिजेंस स्केल के कौन कौन से टेस्ट होते हैं उसके अंतर्गत और उसमें क्या क्या कराया जाता है, वो सारी चीजें हम डिटेल में देखेंगे। तब आपको क्लियर हो जाएगा कि comprehension, picture arrangement, arithmetic, similarities और वोकेबुलरी टेस्ट में क्या होता है। इसके अलावा इन क्वेश्चंस के अलावा वाइस में से ये क्वेश्चंस जो लिए गए हैं, यानी वेक्सलर्स एडल्ट इंटेलिजेंस स्केल से ये सेक्शंस जो लिए गए हैं, इनके क्वेश्चंस के अलावा इंटेलिजेंस टेस्ट करने के लिए कुछ और आइटम्स भी हो सकते हैं। जैसे अगर व्यक्ति को कोई पिक्चर दिखाई गई तो वो पिक्चर किस बारे में है, क्या दिखाया जा रहा है उसमें, ये बता पाना। कोई पिक्चर दिखाई गई उसमें कुछ फनी चीजें हो सकती हैं, कुछ मजाकिया चीजें हो सकती हैं, क्या उसमें फनी है ये चीज दिखाना, बता पाना। कुछ लॉजिकल कंपैरिजन्स कर पाना, दो चीजों का तुलनात्मक एक ब्यौरा दे पाना कि क्या समानता है या क्या अंतर है, ये चीजें बता पाना। इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं जिससे इंटेलिजेंस की टेस्टिंग होती है। ये ग्यारह सेक्शंस जो आपने देखे, इन तीनों के सब, सॉरी, इन सारे ग्यारह के अपने अपने स्कोर्स निकलते हैं, पर इनके साथ साथ इन ग्यारह स्कोर्स के साथ साथ तीन और समरी स्कोर निकलते हैं। एक का नाम होता है लेफ्ट हेमिस्फीयर स्कोर। इसमें उन सब आइटम्स के स्कोर को जोड़ दिया जाता है जो कि मोटर सेक्शन और टैक्टाइल सेक्शन जो अभी हमने देखा उसमें से लिए हुए क्वेश्चंस होते हैं। वैसे क्वेश्चंस जिसको दाएँ हाथ से करना था, जैसे मोटर एक्टिविटी जिसमें दाएँ हाथ का इस्तेमाल करके करना रहा हो, जैसा आपने वीडियो में देखा था जो लड़की रिपीट कर रही थी। और उसी तरह से टेक्टाइल सेक्शंस जो हैं, जिसमें हाथ पर नंबर लिखे जा रहे हैं वो बताना है, या शार्प टच हुआ है या सॉफ्ट टच हुआ है ये बताना है। तो जब भी ये दाएँ हाथ पर किया गया हो तब उन आइटम्स पे क्या स्कोर आया, उन सारे स्कोर को ऐड करके एक स्कोर आता जो है उसको बोलते हैं लेफ्ट हेमिस्फीयर स्कोर। इसी तरह से राइट हेमिस्फीयर स्कोर निकलता है, जिसमें मोटर और टेक्टाइल सेक्शन में ही जब बाएँ हाथ का इस्तेमाल करते हुए चीजें कराई गई थी, उन क्वेश्चंस पर पार्टिसिपेंट ने कैसा जवाब दिया, क्या स्कोर थे, वो सारा ऐड कर देते हैं तो राइट हेमिस्फीयर स्कोर आता है। और तीसरा स्कोर एक होता है जिसको बोलते हैं पैथोग्नोमोनिक। इस शब्द का मतलब होता है किसी बीमारी के लक्षण, उनको पैथोग्नोमोनिक बोलते हैं। इसमें 31 आइटम होते हैं, मतलब इन सारे टेस्ट में से कुछ आइटम्स को चुनकर, 31 आइटम को चुनकर उनके स्कोर को जोड़ा जाता है, इसको पैथोग्नोमोनिक बोलते हैं। उनसे खासकर पता चलता है ये वैसे आइटम्स हैं जो बहुत संवेदनशील हैं ब्रेन डैमेज को डिटेक्ट करने के लिए। अगर पेशेंट में ब्रेन डैमेज है तो उन क्वेश्चंस पर वो निश्चित गलतियाँ करेगा, जो एक आम इंसान जिसमें कोई डैमेज नहीं है वो हमेशा वो क्वेश्चन सही से कर लेगा। तो उन क्वेश्चंस पे क्या स्कोर आए, इससे हमें आइडिया लग जाता है कि पेशेंट के ब्रेन में दिक्कत है या नहीं है। ये सारे रॉ स्कोर्स जो हैं इनको एक प्रोफाइल शीट आती है टेस्ट मटेरियल के साथ, उस पर डाला जाता है और उनके समकक्ष टी स्कोर कितना होगा वो लेफ्ट हैंड साइड पे दिया रहता है, और उससे सारे स्कोर्स का टी स्कोर हम निकाल के तुलना कर पाते हैं कि किस सेक्शन में, इन 11 सेक्शंस में से किस सेक्शन में स्कोर ज़्यादा था व्यक्ति का और किसमें कम था। और याद रखिए, स्कोर ज़्यादा जहाँ पर भी होगा वो इंडिकेट करेगा कि उस एरिया में ज़्यादा समस्याएँ हैं ब्रेन में। तो इस तरह का कुछ होता है एक प्रोफाइल शीट। नीचे आप देखिए स्केल्स का नंबर दिया हुआ है सी वन से लेके सी इलेवन, और लेफ्ट साइड में उनका टी स्कोर दिया हुआ है। तो यहाँ पर अगर हम देखें इस जिस भी पर्सन का ये प्रोफाइल शीट है, यहाँ हमें दिख रहा है कि सी फाइव स्केल जो है वहाँ उसको सबसे ज़्यादा ब्रेन में प्रॉब्लम है, उसके बाद सी सिक्स में, उसके बाद सी फोर और सी टू में, या उसी से और थोड़ा सा ऊपर सी नाइन, टेन और इलेवन का भी स्कोर ज़्यादा है। तो जिन एरियाज में स्कोर हाई जा रहा है इसका मतलब उस एरिया में जो वो स्केल टेस्ट कर रहा था उसमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है ब्रेन में, वहाँ पे डिसऑर्डर हो सकता है। Thank you.